सुशान सिंग राजपुत के इसमें आय ड्रग मामले में नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की गिरफ्त में और बड़ी शक्सियत हाथ लगी है यस शक्स बॉलिवोड डाक्टर अरजिन रामपाल की गर्फरिंड गैबरियला का भाई है गैबरियला की भाई का नाम अगीसियालोस है और NCB ने अगीसियालोस के पास से हाश और अलप्रा जोलम की टाबलिट्स जब्त की है NCB द्वारा गिरफतार किये गए ड्रग पैडलर्स ने से पूछताज के दरान अगीसियालोस का नाम सामने आया था NCB को वो इसकी एक ड्रग मामले में इसकी बड़ी भूमी का दिखाई दे रही है NCB के मताबिक अगीसियालोस कई बड़े ड्रग पैडलर्स के संपर्क में था और ड्रग सप्लाई करने में सक रिये था NCB के जोनल डारेक्टर समीर वानखेडे ने अगीसियालोस की गिरफतारी की पुष्टी की समीर वानकेडे ने एक इंट्रिव्वे में बताया कि अगीसियालोस सुषान सिंग राजपूत और रिया चकरवर्ती के इस मामले में गिरफतार हुए पैडलर्स के संपर्क में है अगीसियालोस का इस मामले में सीधा संबंध है और इसलिए उसे गिरफतार किया गया है जाच एजनसी का कहना है कि गिरफतार हुए अन्य पैडलर्स के जरिये अगीसियालोस का नाम ड्रग्स मामले में सामने आया रिपोर्ट के मताबिक NCB ने की अगिसी आलोस की दो दिन की हिरासत मिली है जी हाँ आपको बता दे कि सुशान सिंग राजपुत केस में आए ड्रग मामले की जाँच NCB कर रही थी जाँच के दोरान NCB ने सबसे पहले रिया चकरवर्ती की भाई शोविक चकरवर्ती और कुछ अन्य लोगों को गिरफतार किया था बाद में रिया चकरवर्ती को गिरफतार किया लगबग एक महिने नियाएक हिरासत में रहने के बाद बॉम्बे हाई कोट ने हाल ही में रिया को सशर्ट जमानत दे दी है हाला कि एंसे भी अपनी जाच में जुटी हुई है नेक्स आल लाइफ की रिपोर्ट के साथ मैं हूँ कनिशक शर्मा